दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। देखिए, ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके कैरियर से जुड़ा हुआ है और ये fake loan app से ही संबंधित है। तो ये आपको वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए। अगर आपका मन करे तो देखिए, नहीं करे तो कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग आते हैं कमेंट पे आके हक के जाते हैं और बोलते हैं कि बकवास है, ये है, वो है। भाई, तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, इसलिए तुमको लग रहा है कि हमारी लाइफ एकदम सही चल रही है। जिसके साथ प्रॉब्लम है ना, वही जानता है, उसके लिए इतनी सी इन्फॉर्मेशन भी काम की है और इतनी इन्फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा काम की है। तुम तो कुछ नहीं कर रहे हो, तुम तो ठलुआ बैठे हो यार, इसलिए तुमको लग रहा है। तो ये उन लोगों के लिए मैसेज है कि जो कमेंट में आके हक के जाते हैं, ये बकवास है, ये है कि वो है। अगर तुम्हें हगना है तो हगो आके, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मैं इतना कहने वाला हूँ कि अगर तुम मेरा कुछ भी बिगाड़ सकते हो, ठीक है, जो कमेंट करते हैं आके बेकार का, तो शौक से करो और बाकायदा कंप्लेंट करो। क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं यार तुम बहुत मतलब जो है उल्टा सीधा बोलते रहते हो, ये है वो है। अगर तुमको यही लगता है तो जाओ ना कंप्लेंट करो और हिम्मत है उसका सामना करो कंप्लेंट का, ठीक है। मैं तो चाह रहा हूँ ना कि आप एक बार मेरा आमना सामने आपसे हो जाए। तो ये जो लोग कमेंट करते हैं वो लोग समझ ही होंगे। खैर, मैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे जहन में ये बातें आई हैं और एक दो लोगों ने मुझसे जिक्र भी किया था। जैसा कि सर, अगर हम कहीं से लोन लेते हैं तो क्या हमारी नौकरी पर उसका प्रभाव पड़ेगा? मतलब अगर उन्होंने लोन लिया है अब वो पे नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या ऐसा उनकी नौकरी पे कोई प्रभाव पड़ेगा? मतलब अगर नौकरी चल रही है उनकी तो क्या प्रभाव पड़ेगा, या नौकरी लगने वाली है तो क्या कोई प्रभाव पड़ेगा? देखिए, ये क्वेश्चन अगर देखा जाए मतलब इसका कोई मतलब है नहीं इसमें, ठीक है, क्योंकि बहुत कम लोग इस पे जो है ध्यान देते हैं, लेकिन अपने आप में बहुत ही ज़्यादा यूनिक है ये क्वेश्चन। ये आगे चल के बहुत कम आएगा। देखिए, लोन कोई भी ले सकता है, कोई भी पढ़ लिखा हो, कोई भी अनपढ़ हो, लेकिन यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ उनके लिए जो पढ़ लिख के नौकरी के जो है ट्राई कर रहा है, या नौकरी लग चुकी है, नौकरी लगने वाली है, या किसी का कॉल लेटर आ गया है, ज्वाइनिंग लेटर आ गया है किसी सरकारी नौकरी का या किसी भी प्राइवेट नौकरी का, तो ऐसे में उसके लिए क्या करना चाहिए, ये क्लियर करने वाला हूँ। अगर ऐसा आपके साथ है तो वीडियो को लास्ट तक देखना। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियोस आपको समय से मिलती रहे। देखिए दोस्तों, मैं आपका दो मिनट का टाइम और लेना चाहूँगा। मैं ये बताना चाहता हूँ, अगर आप घर बैठे कुछ पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे। कुछ ऐप्स हैं जिनके नाम जो है मैं बता रहा हूँ, GROWW app, Upstox, ICICI direct. मैं एक के बारे में बताऊंगा, बाकी में सेम वही करना है, सेम डॉक्यूमेंट लगना है, सब कुछ सेम वही है। देखिए, icici direct में अगर आप आ, मेरे लिंक से अकाउंट खोलते हैं तो मुझे मिल जाते हैं ढाई सौ रुपये और पाँच सौ रुपये और मिल जाते हैं। देखिए, अकाउंट खोलने का सबसे पहले मैं बताऊँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे, वहाँ पे क्लिक करेंगे, अकाउंट अकाउंट क्रिएट करने के लिए अपने मोबाइल नंबर डालेंगे, ओटीपी आएगा, उससे लॉगिन करेंगे।
आधार कार्ड, पैन कार्ड, अपना बैंक अकाउंट नंबर तैयार रखना, वो वहाँ पे लगा देना है। जैसे जैसे माँगता है वैसे वैसे लगाते जाइएगा। और उसके अलावा ठीक है, जब अकाउंट क्रिएट कर लेंगे मुझे तुरंत ढाई सौ रुपये मिल जाएँगे। और अगर आप दस बीस तीस रुपये का कोई भी ट्रेड कर लेते हैं छोटा मोटा, लेकिन ट्रेड करना ज़रूरी है। तो कितने भी कितने भी रुपये का करें कोई फिक्स नहीं है। दस रुपये का, बीस रुपये का, सौ रुपये का, दस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का, कोई दिक्कत नहीं है, वो आपके ऊपर है। मोस्टली आप दस या बीस पचास रुपये तक का ही आप ट्रेड करोगे। अगर आप कोई भी ट्रेड कर लेते हैं कंपलसरी है तो मुझे पाँच सौ रुपये और मिल जाते हैं। इसी तरह से अपस्टॉक्स में अपस्टॉक्स में अकाउंट खोलते हैं तो मुझे आठ सौ रुपये तुरंत मिल जाते हैं। अगर आप कोई ट्रेड कर लेते हैं एक कंपलसरी है, एक भी कोई दस बीस तीस रुपये का, तो मुझे चार सौ और मिल जाते हैं। यानी एक अकाउंट खुलवाने पर मुझे बारह सौ रुपये पैदा हो जाते हैं, बारह सौ रुपये मुझे मिल जाते हैं जो कि मेरे अकाउंट में आ जाते हैं। इसी तरह से GROWW ऐप में आप अगर, अगर अकाउंट खोलते हैं मेरे लिंक से तो मुझे सौ रुपये मिल जाते हैं, ठीक है। इसमें केवल सौ रुपये ही मिलते हैं अकाउंट खुलवाने के, ऐसा कुछ भी नहीं है कि हमें जो है ट्रेड करना है या ऐसा कुछ करना है, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये अब समझने वाली बात यहाँ पे है कि आप इसमें कितना कमा सकते हैं। देखिए इसमें आप अगर आप मान के चलिए दिन में आप दो अकाउंट भी खुलवा रहे हैं, मान लीजिए आपने अपस्टॉक्स में खुलवा दिया, एक आई सी आई सी में खुलवा दिया, आठ सौ वो, साढ़े सात सौ वो, मैं ज़्यादा नहीं, मैं आठ सौ रुपये लेके चल रहा हूँ, चार सौ रुपये उसके ट्रेड वाले छोड़ दे रहा हूँ, आठ सौ आठ सौ मान के चलो यार, सोलह सौ रुपये आप यानी पंद्रह सौ रुपये पर डे कमा रहे हो। एक अगर एक भी अकाउंट खुलवाया आपने तो एक अपस्टॉक्स में एक आई सी आई सी में, तो पंद्रह सौ आप पंद्रह सौ के हिसाब से आप लगा लीजिए, पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी लगभग महीने के आप पैंतालीस हज़ार रुपये कमा लेंगे। मैं बात करता हूँ पैंतालीस छोड़ो, आप चालीस हज़ार कमा लोगे यार, अगर आप इतनी मेहनत कर लेते हो। लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अकाउंट खोलने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और साथ ही आपको उनके वीडियोस की लिंक भी मैंने दे दे रहा हूँ उनके नीचे। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो वीडियो देख लीजिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम अगर आएगी तो आप उसको सही कर लोगे वीडियो देख देख के, तो आप अकाउंट अच्छे से खोल पाओगे। तो दोस्तों ये तो था पैसा कमाने का तरीका। अब मैं बताता हूँ मेन टॉपिक जो है कि अब मान लीजिए कि अगर आपने कहीं भी किसी प्राइवेट नौकरी, सरकारी नौकरी में अप्लाई कर रखा है, आप एक महीने या दो महीने में ज्वाइनिंग पे जाने वाले हैं, आपकी नौकरी लगने वाली है, या ऑलरेडी आप नौकरी कर रहे हैं सरकारी या प्राइवेट, और ऐसे में आपने लोन लिया है तो क्या होगा? LOAN APP वाले क्या आपकी नौकरी खा सकते हैं? मतलब मैं तो यही कहूँगा, बहुत से लोगों को डर है कि मैं हमारी नौकरी ना खा लें। भाई देखिए क्या फ़र्क पड़ेगा, मैं यहाँ पे आपको क्लियर करना चाहता हूँ सब बातें। देखिए अगर आप नई नई नौकरी ज्वाइन कर रहे हैं या लगने वाली है, चाहे सरकारी हो या प्राइवेट है, और आपने लोन भी रखा है, लोन चल रहा है, ठीक है, और आपको डर लग रहा है कि हमारी नौकरी पे इसका कोई भी जो है बुरा असर ना पड़े, कहीं नौकरी में दिक्कत ना आ जाए, क्योंकि बहुत मेहनत से नौकरी मिलती है। तो देखिए लोन अलग चीज़ हो गई, नौकरी अलग चीज़ हो गई, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपकी नौकरी में दिक्कत आए, ठीक है। नौकरी में दिक्कत तब आती है जब आपके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई मुकदमा, कोई केस चल रहा हो, ठीक है, तब आपकी नौकरी में दिक्कत आती है, ठीक है। लेकिन जब आपने लोन लिया है तो लोन भले ही आप पे ना करो, लेकिन उसका मतलब नौकरी से कोई नहीं होता है। नौकरी अलग चीज़ है, लोन अलग चीज़ है, ठीक है।
लोन कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में नहीं आता है, यह मैंने आपको पहले ही बोला है। चाहे आप लोन लिए हैं, पे नहीं कर पाए हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपकी नौकरी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपकी चाहे प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी हो, लगने वाली हो, कोई दिक्कत नहीं, आपका आराम से नौकरी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप आराम से अपनी नौकरी करें, आपकी नौकरी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। क्योंकि नौकरी का फ़र्क तभी पड़ता है जब आपने कोई ऐसा काम किया हो जिससे पुलिस आपके पीछे पड़ी है, क्रिमिनल एक्टिविटी की है, यानी कि आपके ऊपर कोई मुकदमा दर्ज है, यानी कोई एफआईआर दर्ज है आपके ऊपर, कोई केस चल रहा है, तब ऐसे में आपकी नौकरी फ़र्क पड़ेगा। आप कितनी भी तैयारी कर लें, जब नौकरी लगेगी सरकारी मान लीजिए, ठीक है, और आपकी जांच होगी, उसमें देखा जाएगा कि इसमें मुकदमा चल रहा है, या आपने झूठ मूठ बोल के मुकदमा चल रहा है और नौकरी ले ली, तो आपकी नौकरी चली जाएगी, तो आपको जेल हो जाएगी, तो वहाँ पे आपको दिक्कत होगी। लेकिन जब आपके ऊपर कोई दिक्कत ही नहीं है ऐसी, आपके ऊपर कोई मुकदमा नहीं चल रहा है, कोई पुलिस केस नहीं है, कोई कोर्ट केस नहीं है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और लोन अगर आप पे नहीं कर पाए हैं तो जितनी जल्दी कोई पुलिस केस नहीं कर देता, ना ही कोई कोर्ट कोर्ट केस कर देता है, पुलिस केस का तो उससे कोई मतलब ही नहीं है। हाँ ये है कि अगर डॉक्यूमेंट आपने फर्जी वगैरह दिए हुए हैं लोन में और आपकी कंप्लेंट हो चुकी है, किसी ने कर दी है, किसी ने फर्जी फर्जी डॉक्यूमेंट लगाए हैं, तो यार तो, तो फिर क्रिमिनल एक्टिविटी आ गई ना, वो आपने धोखाधड़ी करी है। तो नॉर्मली बात ये कहने का, अगर आपने लोन लिया है और पे नहीं कर रहे हैं तो आपकी नौकरी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये तो थी नौकरी जिनको मिलने वाली है, जिनको जो एक दो महीने में ज्वाइन करने वाले हैं, जिनकी नई नई नौकरी है। अब बात कर रहा हूँ जिनकी नौकरी को दस साल हो गए हैं, बीस साल हो गए हैं और वो उन्होंने लोन लिया है, तो ऐसे में क्या उनकी नौकरी फ़र्क पड़ेगा? तो देखिए ऐसे में भी उनकी नौकरी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप चाहे तीस साल हो गए हो नौकरी को, चाहे बीस साल, चाहे आपका एक दिन हुआ हो ज्वाइन किए हुए आपकी नौकरी को, आपने अगर लोन लिया या पे नहीं किया समय से, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप बिल्कुल पे मत करो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। आपका सिविल ख़राब होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपकी नौकरी सेफ है। नौकरी का सिविल से कोई मतलब नहीं होता है। सिविल का लोन से मतलब होता है जहाँ कहीं से भी आप लोन लेंगे तो वहाँ से फ़र्क पड़ता है, ठीक है, कि अब इसको लोन देना है तो कंपनियाँ या बैंक उसके सिविल को चेक करती हैं या LOAN APP वाले उसको सिविल को चेक करते हैं, तो वहाँ फ़र्क पड़ता है, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो अगर आप नौकरी किसी प्रकार से चाहे करने जा रहे हो या कर रहे हैं या नौकरी लगने वाली है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। LOAN APP वाले या उनके रिकवरी एजेंट कुछ नहीं कर सकते। हाँ, वो क्या कर सकते हैं इतनी बात समझ लीजिएगा। आपकी कॉन्टैक्ट को उन्होंने हैक कर लिया है, आप किसी भी ऑफिस में काम कर रहे हैं, किसी भी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, वो नंबर आपके फ़ोन में पड़े हुए हैं, ठीक है, और उन्होंने हैक कर रखी है आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट को, वो उन नंबरों पे कॉल करेंगे जो आपके ऑफिस के लोग हैं, स्टाफ हैं, आपके सीनियर हैं, आपके जूनियर हैं, आपके अधिकारी हैं, आपके ऑफिसर्स हैं जहां आप काम कर रहे हैं, उनको कॉल करके बदतमीजी कर सकते हैं। बदतमीजी करेंगे उससे क्या होगा कि आप जहां कहीं भी काम कर रहे हैं वहां पर आपको लज्जित होना पड़ेगा। आपके जो ऑफिसर है, आपका अधिकारी है आपसे बड़ा, उनको कॉल करके कुछ गलत सलत किया तो उनका मूड खराब होगा, वो आपको नौकरी से निकाल भी सकता है, बर्खास्त कर सकता है, टर्मिनेट कर सकता है। तो ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी में पड़ सकती हैं जो कि ये इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इन चीज़ों का मतलब नहीं है। ये तो एक मान के चलिए, ये तो एक व्यवहार पे डिपेंड करता है, वो जो लोन रिकवरी एजेंट है वो क्या व्यवहार करता है, उस व्यवहार का असर आपकी नौकरी पर पड़ेगा। वैसे जो है अगर देखा जाए डॉक्यूमेंट के हिसाब से कानूनी तौर पर ऐसा कोई भी लॉ नहीं है जैसे कि आपकी लोन पे नहीं किया तो नौकरी फ़र्क पड़ेगा, नौकरी नहीं लग पाएगी, ऐसा कानूनी तौर पर कुछ नहीं है। वो व्यवहारिक वाली एक चीज़ हो गई है, जो कोई अगर कॉन्ट्रैक्ट उसको हायर करे, उसमें आपके स्टाफ के बॉस के नंबर पड़े हैं, उस पर गाली गलौज करे और वो आपको नौकरी से निकाल देता है, प्राइवेट नौकरी हो या सरकारी हो, वो चीज़ अलग हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर आप समझ गए होंगे क्या मैं कहना चाह रहा हूँ, आपकी नौकरी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे आपने लोन लिया है या पे नहीं किया है, उससे कोई दिक्कत नहीं। जब कोई क्रिमिनल एक्टिविटी, जब कोई केस चल रहा होता है तब आपकी नौकरी में दिक्कत आती है, तब आपको नौकरी नहीं मिलेगी। अगर आपके जांच में अगर पाया गया कि आपके कोई एफआईआर है, कोई मुकदमा चल रहा है, तो आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी और प्राइवेट नौकरी में भी कभी-कभी दिक्कत आ जाती है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी, पसंद आई होगी। अगर आई हो तो लाइक कर देना, लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना क्या ऐसा कभी आपके साथ हुआ है कि आपकी नौकरी में दिक्कत आई हो इस लोन की वजह से। कभी-कभी ऐसा हो जाता है, तो हुआ हो तो मुझे जरूर बताना, मैं आपको बताऊंगा कि वो क्यों हुआ होगा आपके साथ, किस रीजन के साथ हुआ होगा। क्योंकि बहुत से लोग कहना है कि सर मेरी लोन की वजह से नौकरी चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होता है, मैं क्लियर कर चुका हूँ। तो दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियोस आपको समय से मिलती रहे। तो दोस्तों चलता हूँ, मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।